नमस्कार साथियों आप सभी का स्वागत हैं आज का टॉपिक जो हमारा है वो आधार की तरह नया जरूरी नंबर ये बताएगा आपका डिजिटल और क्या-क्या इसके बारे में हम इस विशे पर चर्चा कर रहे हैं साथ-साथ इसे समंदित अन्नी बिंदों पर भी प्रकास डाला जाएगा चली प्रारम करते हैं मैं सत्यनार इंटेलर आप सभी का स्वागत हार्दिक अभिनंदन करता हूं इस वीडियो टुटल पर आईए आज हम इस विशे पर चर्चा करें आपका पता लिखने की बजाए जल्दी ही ऑनलाइन डिलेवरी से लेकर एड्रेस वेरि कोड कहलाएगा डी एसी कहलाएगा चलिए जाने आखिर क्या है यह डिजिटल एड्रेस कोड कैसे बनेगा आपके पते के लिए एक यूनिक कोड क्या है डिजिटल एड्रेस कोड सरकार जल्दी देश के लिए सभी पतों के लिए डिजिटल कोड यूनिक कोड बनाने जा रह यूनिक कॉड की तरह काम करेगा, सरकार इसके देश के हर पते को वेरिभाई करके उसके साथ एक यूनिक कोड जारी करेगी जो उसके पते की जगए online delivery से लेकर, उस व्यक्ति के address verification तक हर चीज में उसके e-पते के तोर पर काम करेगा कौन बन रहा है डिजिटल एड्रेस कोड या कौन बना रहा है 12 सरकार का डाक विबाग पॉस्टल लेंड टेलिग्राफ डिपार्टमेंट डिजिटल कोड एड्रेस कोड डी एसी बनाने की दिशा में काम कर रहा है डाक विबाग ने हाली अपनी अधिकारिक वेबसाइट पर डिजिटल एड्रेस के प्रस्ताप और सभी स्टेक होल्डर के फीडबैक और सुजाव मांगते हुए एक डाप्ट रिसर्च पेपर जारी किया था जो फीडबैक देने की समय सीमा 20 नवंबर तक समापत हो गई ऐसे कामों में माना जा रहा है कि सरकार जल्दी डिजिटल एड्रेस कोड को लेकर कोई गोसना कर सकती है क्या है ये डिजिटल एड्रेस कोड इसके बारे में ये बताए गया है देश्क सभी पतों के लिए एक यूनिक कोड जारी होगा इसमें सभी पतों को verify करना किया जाएगा देश्क में 35 क्रोड गर है और 75 क्रोड उस पते सभी के बनेंगे यूनिक कोड यूनिक कोड सभी के लिए पते के लिए एडरस के तौर पर काम करेगा Digital Address Code हर Address के आदार की तरह इस्ताई होगा क्यों है Digital Address Code की जरूत Digital Address की जरूत क्यों है इसके बारे में डाक विवाग ने या पॉस्टल विवाग ने बताया है कि आधार को Address Proof के तोर पर यूज किया है लेकिन आधार पर दर्ज अध्रेस डिजीटल प्रमानित नहीं किया सकता है वर्तमान में सभी address proof documents के साथ यहीं कमी है कि किसी भी address को digital प्रमानित करने के लिए उस address को digital location या geo special coordinates या भुस्तनिक निर्दिस्थांग से link होना चाहिए ऐसा होने पर digital address identify को address के online authentication के लिए उप्योग लिया जा सकता है सटीक address तक पहुँचना में बहुत मुश्किल होती है online business या transaction में बढ़ोती हुई है और online खरीदारी भी बढ़ी है लेकिन delivery के लिए किसी भी address या इस्तान तक पहुँचना बहुत कटिन काम है आधार बस address proof का है और आधार का उप्योग आवम तोर पर address proof के लिए किया जाता है लेकिन आधार कार्ड में मुझद पते को digital प्रमानित नहीं किया सकता है नकली पते से fraud अभी फैंक address यूज़ का करके e-commerce ग्राकों के साथ दोकादरी होती है और address के digital link होने से online प्रमानित किया सकता है जिसे fraud रुकेंगे यूनिक होगा address बहुत ही लंबे चोड़े address हमेशा यूनिक नहीं होते हैं ऐसे इस्ताना पर पहुंचना बहुत मुश्किल हो जाता है क्या होगी digital address code की विशेशता है DSE हर address के लिए एक यूनिक होगा और address का मतलब प्रतेक व्यक्ति की आवाश यूनिट या office का बिजनस या बिजनस होगा Digital address code को address का प्रतिनित करने के लिए जियो special coordinates से जोड़ा जाएगा और address के entry gate पर या gate पर coordinates से इस उदिश के लिए address का प्रतिनित करेगा ऐसे समीदे सिल्फ प्रतिस्टानों के लिए जिनके जियो special coordinates का कुलासा नहीं किया जाना चाहिए Digital address code जारी नहीं किया जाएगा और पडोश या सेर के coordinates से उसको जोड़ा जाए सकता है कैसे काम करेगा Digital address code Digital address code जियो special coordinates से लिंक होगा और इसे address का online authentics किया जाएगा banking, insurance, telecom, sector के लिए KYC verification आशान होगा समेदि सिल्फ प्रतिस्टानों का digital address code जारी नहीं किया जा सकता है सुरू में कुल 12 digit का digital address code जारी करने का प्रस्ताव है DSE कैसे होगा हर address के लिए unique एक स्वतंत्र घर, एक digital address code DSE के साथ उसका address होगा अगर घर का दो इससा बटवरा है तो उसके लिए एक अलग address के साथ अलग-अलग DSE जारी की जाएगी एक apartment में हर वेक्ति को एक digital address code DSE अलोट होगा जो apartment या building block की entry के जियो special coordinates से link होगी कोई भी corporate office या सरकारी office complex की भी अलग digital address code होगी जो उस building के जियो special coordinates से link होगी जिसमें वे office इस्तित है digital address code DSE हर address के लिए को इस्ताई होगा और यदि address का अपरतिने करने वाली property के एडरेस में बदल जाती है तो हर नए address को एक नए DSE अलोट होगा कितने digit का होगा यह digital address code डाक विभाग के मताबिक भारत में करीब 35 क्रोड घर है अगर इसमें सभी business गेर आवासी location को जोड़ दिये जाए तो देश में कुल पतों की संक्या करीब 75 क्रोड हो सकती है सुरू में 11 digit प्लस एक चेक डिजिट यानि कुल 12 digit का digital address code जारी करने का प्रस्ता है जिससे जरूत पढ़ने पर करीब 100 क्रोड पतों को कवर किया जा सकता है क्या होगे digital address code के फायदे प्रस्तावी digital address code जियो special coordinator से लिंक होगा और इसे address का online authentication किये जाएगा इसमें banking insurance टेलिकॉम आधि सेक्टर के लिए kyc verification प्रक्रिया आसान हो जाएगी और इसे बिजनेस करने की लागत घड़ जाएगी DSE online authentication का साथ आधार authentication के digital के eky का process पूरा हो जाएगा DSE के delivery services खास तोर पर e-commerce चित्रों में high productivity और service की quality बहुत बैतर हो जाएगी DSE के आने से सभी चित्रों में जैसे property, tax, session, emergency response, disaster management election management, infrastructure planning, management जंगरना, संचालन, सिकायत निवारन और financially और administrative efficiency बढ़ जाएगी Digital address code से सरकारी योजना का वित्रन होगा और उने लागू करना असान हो जाएगा Digital address code से सरकार की one nation one address की योजना भी इसमें अमली जामा पहना जाने की उमीद है Thank you so much for watching, have a great day, Jai Hind, Jai Bhai